अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों की अस्तर, आप लोगों को अस्तर की कुर्ती स्टिच करने का तरीका बताऊंगी। देखिए इसका कटिंग का वीडियो हमने अपलोड करके रखा हुआ है, आप चाहे तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसकी कटिंग का कंप्लीट वीडियो है। अब देखिए ये हमारा अस्तर है और ये ऊपर का कपड़ा, तो हम ऊपर के कपड़े को उल्टा करते हुए इसके ऊपर अस्तर रखते हुए इसमें सिलाई लेंगे। देखिए इस तरह हमने अस्तर को रख लिया है कपड़े के ऊपर। अब हम सबसे पहले बगल के पास से, बगल के पास से शुरू करेंगे, शोल्डर के पास और फिर गले के पास इस तरह बड़ा टाका लेते हुए सिलाई कर लेंगे, यानी कि इसे चिपका लेंगे दोनों बगल तक, यहाँ से यहाँ तक, फिर साइड से चिपकाएंगे। तो इस तरह हमें सिलाई के ज़रिए इसे अटैच कर लेना है। तो सबसे पहले हम बगल से शुरू करेंगे। देखिए इस तरह हम बगल से सिलाई लेते हुए शोल्डर के पास आकर गले के पास भी हमने इस तरह सिलाई लगा ली है और फिर यहाँ से बगल के पास, बगल के बाद सिलाई होने के बाद जो भी कपड़ा एक्स्ट्रा हो रहा है इस तरह बाहर की तरफ छोड़ते हुए हम इसे भी पूरा नीचे तक अटैच कर लेंगे। उसके बाद जिस तरह इधर का अटैच कर रहे हैं उसी तरह हम इस साइड का भी अटैच कर लेंगे। देखिए बिल्कुल जिस तरह हमने सामने का हिस्सा चिपका लिया था अस्तर से कपड़े को, उसी तरह हमने पीछे के हिस्से को भी बगल से यहाँ तक, इस बगल तक चिपका कर फिर साइड में से जो कपड़ा ज़्यादा हो रहा है उसे हमें इस तरह बाहर छोड़ देना है, क्योंकि हम ये बाद में कट कर लेंगे। तो इस तरह देखिए दूसरी तरफ भी हमने बाहर की तरफ छोड़ दिया है। तो इस तरह हम अस्तर को चिपका लेंगे। अब इसके बाद इसके गले बना लेंगे। देखिए इस तरह हमने इसका नेक तैयार कर लिया है और नेक तैयार करके इसे पीछे के साइड पलट कर सिलाई भी लगा ली है। देखिए इसके अंदर पेपर स्टिक भी रख कर सिया हुआ है ये। अब हम पीछे का गला सिलाई करेंगे, लेकिन पलटी करके सिलाई नहीं मारेंगे, शोल्डर पैक करेंगे। देखिए पीछे की पट्टी को हमने इस तरह रखकर सिलाई कर ली है सीधे कपड़े पे। ये सीधा कपड़ा है, इस पर रखकर सिलाई कर ली है। अब हम क्या करेंगे, सामने का जो गला हमने बना लिया था उसे इसके अंदर रखकर सिलाई करेंगे शोल्डर की। लेकिन सीधे कपड़े उल्टे कपड़े का ध्यान रखेंगे, यानी कि सीधे से सीधा कपड़ा चिपकना है। तो इसके बाद हम इस पट्टी को हटाएंगे और इसके अंदर इस पट्टी को रखते हुए फिर इस पट्टी को दोबारा ऊपर शोल्डर रखते हुए शोल्डर की सिलाई करेंगे। दूसरी साइड भी इसी तरह करेंगे। इस पट्टी को हटाएंगे हम, बैक साइड की पट्टी को पीछे की, और इसके अंदर फ्रंट की पट्टी यानी सामने की पट्टी को रखते हुए पीछे की पट्टी इसके ऊपर डाल के आधा इंच से इसके शोल्डर पैक करेंगे।